जय श्री कृष्णा दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है ये कॉस्मोस के ऊपर है, एटम जो इसका टोकन है उसके ऊपर है और मुझे क्या लगता है आने वाले टाइम में इसका किस तरह का प्राइस ग्रोथ और किस तरह का एडॉप्शन जो है वो देखने को मिलेगा, वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो फ्रेंड्स, हमेशा की तरह Disclaimer, मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ, so please do your own research before investing any money in the crypto coins. तो फ्रेंड्स, अगर आप crypto में पुराने हो तो आप डेफिनेटली कॉस्मोस को जानते होंगे और इसकी जो टेक्नोलॉजी है वो बहुत ही शानदार है। और BTC और इथीरियम के बाद सबसे ज़्यादा किसी ने अगर वैल्यू कैप्चर किया है crypto इंडस्ट्री में तो वो कॉस्मोस ही है। इसकी टेक्नोलॉजी बहुत ही ज़बरदस्त है। हालांकि जिस तरह का प्राइस एडॉप्शन देखने को मिलना चाहिए एटम में, वो देखने को नहीं मिला है। और जो अदर क्रिप्टोज़ हैं जैसे सोलाना था या एवेलांच या इस तरह के और भी बहुत सारे लेयर वंस थे जो पिछले बुल रन में बहुत ज़बरदस्त गेन दिखाया था, बट एटम को जो इसका कॉस्मोस का टोकन है उस तरीके से प्राइस राइज नहीं देखने को मिला जिस तरीके की इसकी टेक्नोलॉजी है। तो फ्रेंड्स, आने वाले टाइम में मुझे क्या लगता है कि क्या हो सकता है कॉस्मोस के ऊपर। तो फ्रेंड्स, कॉस्मोस ने कुछ नए बहुत मेजर डेवलपमेंट्स देखने को मिला है कॉस्मोस में in last three to six months. जो सबसे बड़ा इनोवेशन हुआ है कॉस्मोस में वो है इसका आईबीसी लॉन्च, जो इन, जो ब्लॉकचेन कम्युनिकेशन होता है, मैसेजिंग सर्विस है, जैसे कि पोल्का डॉट में है, जो एक्सीएम के थ्रू आप चेन से कनेक्ट कर सकते हो, ट्रांसफ़र कर सकते हो, वो है। और जो दूसरा सबसे मेजर डेवलपमेंट हुआ है वो है इसका जो शेयर्ड सिक्योरिटी मॉडल है, जैसे कि पोल्का डॉट में है, जो पोल्का डॉट का रिले चेन है उसका शेयर्ड सिक्योरिटी जितने भी पैरा चेन्स है वो यूज़ कर सकते हैं। तो सिमिलरली कॉस्मोस में भी कॉस्मोस हब जो है वो is kind of heart of the entire Cosmos ecosystem, और वो एक शेयर्ड सिक्योरिटी जो है वो प्रोवाइड करता है। तो फ्रेंड्स देखो, crypto ब्लॉकचेन के अंदर जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जिसके बारे में जितने भी एक्सपर्ट्स हैं हाईलाइट किया है वो है ब्लॉकचेन ट्राइलेमा। ब्लॉकचेन ट्राइलेमा के अंदर क्या होता है, तीन चीज़ें होती है। एक तो है सिक्योरिटी, और एक है अपना स्केलेबिलिटी, और एक है डिसेंट्रलाइजेशन। तो ये जो तीन चीज़ें हैं वो एक साथ देखना बहुत ही मुश्किल है। अगर आप ETH को देखो या BTC को देखो तो सिक्योर है, डिसेंट्रलाइज है, बट स्केल, स्केलेबिलिटी का बहुत बड़ा चैलेंज है। और इथीरियम में आप देखते हो कि कभी भी जब बुल रन आता है या बहुत ज़्यादा ट्रांजेक्शन्स अगर इंक्रीज होता है तो गैस फी thirty, twenty, fifty, even hundred dollar से भी ऊपर चला जाता है, which is scalable बिल्कुल भी नहीं है। और उसके लिए लेयर टू और अलग-अलग चेन्स जो है वो uh, uh, उसके लिए layer two scaling solutions use करके और उसको मतलब रिड्यूस करने के लिए ये इस तरह का अलग-अलग मतलब टेक्नोलॉजी लॉन्च हो रही है और लगातार। लेकिन अभी भी इथेरियम मेन चेन पे उस तरीके की स्केलिंग नहीं देखने को मिलेगी, और क्योंकि उसी तरीके से वो डिज़ाइन किया गया। But Cosmos on the other hand, इसका जो डिज़ाइन है वो मतलब बहुत ही फास्ट है, ये ब्लॉकचेन बहुत ही चीप है और डिसेंट्रलाइज है, क्योंकि इसका जो डिज़ाइन है, जो इसकी टेक्नोलॉजी है वो है जितने भी इसके एप्लीकेशंस होंगे, जैसे कि अगर आप इथीरियम पे जाते हो या किसी अदर ब्लॉकचेन पे जाते हो तो वहाँ पे ERC20 करके आप टोकन क्रिएट करते हो, बट इसके जितने भी, अ, एप्लीकेशंस होंगे उनका अपना एक सेपरेट चेन हो सक-, होगा और वो कस्टमाइज होगा अकॉर्डिंग टू देयर यूसेज। तो इससे क्या होगा कि जो मेन, अ, अ, कॉस्मोस का ब्लॉकचेन है, जो हार्ट है, उसके ऊपर लोड नहीं आएगा और कभी भी मतलब स्पीड का और इस तरह का कोई चैलेंज नहीं है। और जितने भी, अ, ऐप चेन्स हैं वो इंडिपेंडेंट है और आपस में वो कम्युनिकेट कर सकते हैं थ्रू आईबीसी। आपने देखा था, अ, जितने भी बड़े-बड़े इकोसिस्टम इमर्ज हुए हैं crypto के अंदर, मोस्टली जो है वो कॉस्मोस ब्लॉकचेन के ऊपर है। कॉस्मोस लेयर ज़ीरो का जो, अ, स्टैक है उसको यूज़ करके बनाया गया है। अगर आप बाइनेंस की बात करो, जो बाइनेंस स्मार्ट चेन है वो भी कॉस्मोस के ऊपर बिल्ड है, जो ऑलरेडी आप देख सकते हो कि हंड्रेड ऑफ बिलियंस का जो है उसकी पूरी इकोनॉमी है। लूना हालांकि कोलैप्स हो गया, लेकिन वो भी ओवर सिक्सटी बिलियन डॉलर की इकोनॉमी, अ, बन चुका था using the Cosmos, uh, uh, take, uh, technology stack. और लूना जब क्रैश हुआ तो आपने देखा कि जो मेन इसका रिले चेन था, जो कॉस्मोस इकोसिस्टम था, तो बिल्कुल भी अफेक्ट नहीं हुआ। तो इस तरीके से हर चेन का अपना अलग काम है और वो कॉस्मोस एसडीके का यूज़ करके और अपना चेन जो है वो डिप्लॉय कर सकते हैं। और जो सबसे अच्छी बात है वो ये है कि कॉस्मोस हब की शेयर्ड सिक्योरिटी मिलती है और आपस में कम्युनिकेट करने के लिए आईबीसी जो ऑलरेडी है वो लॉन्च हो चुका है। तो, अ, कॉस्मोस के अंदर जो ग्रोथ है वो बहुत ही ट्रिमेंडस रहा है in, uh, past couple of years, चाहे, अ, एडॉप्शन हो, चाहे, अ, डेवलपमेंट, अ, डेवलपर एक्टिविटीज़ हो। मैं एक स्टैट देख रहा था जिसके अंदर, अ, कॉस्मोस पे पिछले दो साल में जो डेवलपर एक्टिविटी है, जो नंबर ऑफ डेवलपर्स आए हैं वो 122% से बढ़े हैं, जो कि बहुत ही ह्यूज है। अगर आप कंपेयर करो, अ, पोल्का डॉट तो ऑलमोस्ट दोनों बराबर है, 119% का राइज पोल्का डॉट में हुआ है। इथीरियम, अ, में 67 ऑलरेडी देखो स्टैब्लिश्ड है इथेरियम, तो इथेरियम एक कहीं ना कहीं स्टेबल है, 67% का राइज देखने को मिला in two years. Number of developers की बात करें तो 1800 इथेरियम के ऊपर डेवलपर्स हैं एक्टिव, पोल्का डॉट पे 750 और इस पे भी ऑलमोस्ट 550 डेवलपर्स हैं। ये तीनों सबसे ऊपर हैं in terms of, uh, developer activities. तो देखो पोल्का डॉट और कॉस्मोस दोनों का कहीं ना कहीं यूज़ केस बहुत ही सिमिलर है, बहुत ज़्यादा मतलब रेप्लिकेट करते हैं एक दूसरे को। और आने वाले टाइम में मुझे लगता है कि जो ये, अ, इंटरऑपरेबिलिटी है, जो पूरा जो ये ब्लॉकचेन स्पेस है आपस में कम्युनिकेट करे seamlessly without any security breach, तो इसके अंदर इन दोनों प्लेटफॉर्म्स का बहुत बड़ा रोल हो सकता है। आप ये देखो, ये कॉस्मोस जो है एक यूनिवर्स होता है, आप देख सकते हो पिक्चर में, और ये अलग-अलग जितने भी ये, अ, स्टार्स हैं वो आपस में यहाँ पे बीच में आप समझ सकते हो ये कॉस्मोस हब है और आपस में सबको कनेक्ट कर रहा है। तो इस तरीके से पोल्का डॉट और ये कॉस्मोस, इन दोनों का ये काम है कि पूरी ब्लॉकचेन इंडस्ट्री, पूरी crypto इंडस्ट्री को आपस में मतलब, अ, इंटर कम्युनिकेट करवाना और इंटरऑपरेबिलिटी को लेके आना। तो देखो पोल्का डॉट की अगर मैं बात करूं, पिछले लास्ट वीडियो में मैंने बताया कि था कि पोल्का डॉट के अंदर क्या है कि आरओआई मेरे हिसाब से कॉस्मोस के कंपैरिजन में कम है। इसके दो रीजंस हैं, मैं आपको सबसे पहले रीजंस बताता हूँ। पहला रीज़न ये है कि पोल्का डॉट जो है वो ऑलरेडी रिच वैल्यूएशन पे है। पोल्का डॉट का जो फुल्ली डाइल्यूटेड मार्केट कैप है एट बिलियन का है। कॉस्मोस का जो मार्केट कैप है वो है फोर बिलियन का, तो यानी कि फिफ्टी परसेंट चीपर है। और जो दूसरा सब सबसे बड़ा रीज़न है वो ये है कि पोल्का डॉट में डुअल टोकन मॉडल है, विच आई डोंट लाइक, क्योंकि कहीं ना कहीं वैल्यू जो है वो डाइल्यूट हो जाती है और प्राइस अप्रिशिएशन पोल्का डॉट के टोकन्स पे कम देखने को मिलता है as compare to Kusama. Kusama chain पे जितने भी टोकन्स होते हैं उन्हें हमेशा ज़्यादा प्राइस राइज दिया है, ज़्यादा प्राइस ग्रोथ दिया है as compare to Polkadot. और जो तीसरा सबसे बड़ा रीज़न है वो ये है कि देखो पोल्का डॉट अभी यंग है, टेक्नोलॉजी बिल्ड कर रहा है, नो डाउट देखो टेक्निक टेक्निकली देखे तो बहुत ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है, बट जो पोल्का डॉट अगले पाँच साल में करना चाहता है वो कॉस्मोस ऑलरेडी कर चुका है। तो कॉस्मोस हमेशा, कॉस्मोस के पास एक एज रहेगा इन टर्म्स ऑफ एडॉप्शन। तो इसका एडॉप्शन, क्योंकि देखो यहाँ पे बी एन बी चेन है, crypto डॉट कॉम आप देख लो, लूना देख लो, बड़े बड़े चेन्स जो है ऑलरेडी इसके ऊपर हैं, इन्होंने मतलब ऐप चेन्स इसके ऊपर है। आप यहाँ पे अगर इसका एक्सप्लोर करो इकोसिस्टम तो आप देखोगे कि ऑलरेडी दो सौ छियासठ, टू सिक्सटी सिक्स ऐप्स जो है और सर्विसेज कॉस्मोस के ऊपर है, इसके लेयर ज़ीरो पे, और सिक्सटी बिलियन से ज़्यादा का जो एसेट है वो कॉस्मोस टेक को यूज़ कर रहा है। यानी कि इथीरियम के बाद मुझे लगता है कि सबसे बड़ा ये वैल्यू है इन टर्म्स ऑफ अगर डॉलर देखें तो सिक्सटी बिलियन डॉलर। मैं एक और देख रहा था यहाँ पे developer activities in last one year और इसका मार्केट कैप से कंपेयर कर रहा था। अब देखो मार्केट कैप जो है वो लगातार आप देखो नीचे गए क्योंकि बेयर मार्केट था। हालांकि बेयर मार्केट में ये ज़्यादा अफेक्ट नहीं हुआ है, बहुत कम इसका प्राइस ड्रॉप हुआ है as compare to other crypto. But यहाँ पे आप देखोगे नंबर ऑफ डेवलपर्स जो है वो लगातार बढ़ रहे हैं और ये इसका मार्केट कैप जो वो नीचे जा रहा है। तो कहीं ना कहीं ये कैचअप प्ले होगा, जिस तरीके से एडॉप्शन है, जिस तरीके का इसका डेवलपमेंट है, उस उस हिसाब से इसको प्राइस अप्रिसिएशन नहीं मिला। मैं बार बार बोलूँगा ये ज़्यादा प्राइस अप्रिसिएशन डिजर्व करता है। अगर आप पिछले बुल रन में देखो सोलाना, एवेलांच, बहुत ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस में चले गए थे। इवन मैं एडा की बात करूँ, कार्डानो, तो कार्डानो भी मेरे को लग रहा है सौ बिलियन का वैल्यूएशन एक बार तो लेके गया था, if I am not wrong. I will quickly pull up the data. तो यहाँ पे आप देखोगे अभी भी इसका सत्रह बिलियन का फुल्ली डाइल्यूटेड वैल्यूएशन है। अगर मैं मार्केट कैप की बात करूँ कार्डानो का, तो इसका फुल नाइन्टी 93 बिलियन के आसपास गया। ये एफडीवी नहीं है, सर्कुलेटिंग था। तो सर एफडीवी अगर मैं मानूँ तो 100 बिलियन से ज़्यादा का गया था। सोलाना भी अगर फुल्ली डाइल्यूटेड 130-35 बिलियन का मार्केट कैप गया था। और इसका कहीं ना कहीं बहुत ही चीप है मार्केट कैप अगर आप कंपेयर करो इनसे तो। और ये जो मैं आईबीसी की बात कर रहा था, जो दो इनके बहुत ही ग्राउंड ब्रेकिंग इन्होंने इम्प्लीमेंटेशन किया, एक तो आईबीसी और दूसरा अपना शेयर्ड सिक्योरिटी, और तीसरा ये कि टोकनॉमिक्स पे भी काम, काम कर रहे हैं कि कैसे value accrual Cosmos Atom token के अंदर ये लेके आए। और उस पर भी मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा क्योंकि ये एक बहुत बड़ा पेन पॉइंट था कॉस्मोस का, इसके कारण इसका प्राइस जो है वो अप्रिशिएट नहीं हो रहा था, उस पर भी ये काम ये लोग कर रहे हैं। यहाँ पे अगर मैं इंटरचेन की बात करूँ, जो आईबीसी इनका कम्युनिकेशन है, जहाँ पे कोई ब्रिजिंग की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखो bridge hacks billions of dollars के हुए हैं लास्ट ईयर पिछले बुल रन में। इसमें क्या है, ये मैसेजिंग सर्विस है जहाँ पे कोई ऐसा पूल और Liquidity का कॉन्सेप्ट नहीं होता है। एक मैसेजिंग सर्विस के थ्रू एक चेन से दूसरे चेन पे आप एसेट ट्रांसफर कर सकते हो। तो ऑलरेडी 52 चेन्स जो है वो आईबीसी यूज़ कर रहे हैं। आप इसमें देख सकते हो ऑस्मोसिस है, एवमॉस है, इसके अंदर एकेटी भी है, मैंने देखा था, सीक्रेट है, कावा है। ये जितने भी आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, आप एक दूसरे पे एसेट बिल्कुल ईजिली ट्रांसफर कर सकते हो विदाउट नीडिंग एनी ब्रिज। तो ये आप देख सकते हो डेवलपर काउंट्स भी कहीं ना कहीं इसका इंक्रीज हो रहा है कॉस्मोस का। तो देखो मेरा जो प्लान है वो ये है कि देखो ये एक क्वालिटी मिड कैप है, नो डाउट अबाउट इट, लेकिन अगर आप स्मॉल कैप से कंपेयर करो तो hundred x, two hundred x इस तरह का आपको रिटर्न नहीं मिलेगा। बट हाँ, एक डिसेंट रिटर्न मुझे मिल लगता है क्योंकि आने वाले टाइम में अगले साइकिल में हंड्रेड बिलियन डॉलर मिनिमम जाना चाहिए। Again not a financial advice, लेकिन मेरा ये कंजर्वेटिव टारगेट है। हंड्रेड बिलियन अगर ये जाता है यहाँ से तो पच्चीस गुना इसका प्राइस होगा, यानी कि टू फिफ्टी से लेके three hundred dollar, three hundred dollar पकड़ लो। और इसका annual inflation I think ten percent के आसपास है, उसको भी अगर आप माइनस कर दो तो ढाई सौ डॉलर तो जाना ही चाहिए। बाकी मेरे को पर्सनली लगता है कि अगला जो बुल रन होगा उसमें फाइव ट्रिलियन से ऊपर मार्केट जाएगा, तो कहीं ना कहीं ज़्यादा वैल्यू अगर ये कैप्चर कर सकता है तो करेगा तो बहुत बड़ी बात नहीं होगी कि फाइव हंड्रेड डॉलर भी ये चला जाए, क्योंकि सौ डेढ़ सौ बिलियन सोलाना हो या कार्डानो हो, ऐसे टोकन गए हैं और कॉस्मोस बिल्कुल डिजर्व करता है इस तरह का प्राइस ग्रोथ। तो मैं पर्सनली मेरा जो स्ट्रैटेजी है वो ये है कि अ, जो भी स्मॉल कैप्स मैं लेता हूँ जिसमें कहीं ना कहीं हाई रिस्क भी होता है और लेकिन वहाँ पे quick three x four x भी रिटर्न देखने को मिलता है, तो मैं एक जो पोर्शन है अ, अपने प्रॉफिट का, उस पोर्शन को कॉस्मोस में पार्क करते जाऊंगा। और देखो आपको भी ये कहीं ना कहीं एक स्ट्रैटेजी, एक रोड मैप के साथ आपको चलना होगा। ऐसे मतलब कोई विदाउट स्ट्रैटेजी आप सोचो कि सौ कॉइन ले लूं और कहीं ना कहीं से पैसा बढ़ जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता।
होगा बट टू सम एक्सटेंट, लेकिन एक स्ट्रैटेजी तो होनी ही चाहिए कि कहाँ पे मेरे को पैसा पार्क करना है फर्दर उसको कैपिटलाइज करने के लिए। बहुत लोग क्या करते हैं, BTC या ETH में भी प्रॉफिट बुक करते हैं। लास्ट टाइम मैंने ETH में भी बुक किया था। तो आप क्या कर सकते हो कि जो भी आप प्राइस, जो भी आप प्रॉफिट टेकिंग करोगे उसको आप चाहो तो थोड़ा सा ETH में, थोड़ा सा कॉस्मोस में। देखो मैं personally 80% of my profit I am thinking to park in Cosmos, क्योंकि कॉस्मोस में वो एक जो मेगा रैली, जो बहुत ही मेगा एक्सपेंशन जो होता है, जैसे इथीरियम में हुआ था पिछले बुल रन में, इथीरियम नीचे से आप देखो तो थाउजेंड एक्स से भी ज़्यादा गया है, तो उस तरह का मेगा एक्सपेंशन अभी तक कॉस्मोस में देखने को नहीं मिला है। तो मैं 70-75% जो अपना पैसा प्रॉफिट है वो कॉस्मोस में पार्क करने का सोच रहा हूँ, क्योंकि देखो स्ट्रैटेजी बहुत ज़रूरी है और कोई ना कोई आपको एक अपना जो स्ट्रॉन्ग एरिया है उसको आपको पकड़ के चलना है इस मार्केट में। अगर आपको डीफाई समझ में आता है तो आप डीफाई को खेल सकते हो, बाकी एक प्लेग्राउंड होना ही चाहिए जहाँ पे आपका एक्सपर्टीज हो। और कॉस्मोस के अंदर क्या है कि एयर ड्रॉप भी बहुत ज़बरदस्त आता है। अगर आपने कॉस्मोस स्टेक किया है तो जितने भी चेन्स लॉन्च होते हैं वहाँ पे आपको अच्छा खासा एयर ड्रॉप मिलेगा। जैसे पोल्का डॉट में आपको डॉट लॉक करना होता है to get some air drop जो पैरा चेन्स, बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है कि लॉन्ग टर्म की कोई भी लॉकिंग नहीं है। तो मैंने पर्सनली यही सोचा है कि कॉस्मोस में अपना प्रॉफिट पार्क करूंगा और इस पे और भी वीडियोस मैं लेके आऊँगा इसके टोकनॉमिक्स पे और कैसे ये जो इसका वर्जन 2 है टोकनॉमिक्स का वो लॉन्च हो रहा है, वो सारी चीज़ें आप लोग से शेयर करूंगा। बट मैं कॉस्मोस में स्लोली कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म के हिसाब से इसमें इन्वेस्ट करना चाहता हूँ। Thank you very much guys, have a great day.